अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel Good Food Kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ butter chicken की बहुत ही शानदार रेसिपी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएंगे हम आज। क्रीमी और स्मूथ सी ये gravy बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। सबसे पहले हम कर लेंगे चिकन को मैरिनेट। मैंने ले लिया तीन किलो चिकन। इसमें ऐड करेंगे हम तीन चम्मच भर के सुरख मिर्च के। सुरख मिर्च इसमें ऐड करने के बाद में इसमें दो चम्मच हम भर के ऐड कर देंगे नमक के। चिकन की हम अच्छे से मैरिनेशन करेंगे। ये सारे मसाले जो हैं वो इसकी मैरिनेशन में जाएंगे। उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ मसाले, जिसमें जाएगा Garam Masala तीन चम्मच भर के। साथ में ही इसमें ऐड कर देंगे ज़ीरे का पाउडर तीन चम्मच। उसके बाद इसमें लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो दो चम्मच भर के आप ऐड कर दें। नमक आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर इसमें लेमन जूस जो है वो मैंने चार टेबलस्पून ऐड कर दिया और उसके बाद दही इसमें चार सौ ग्राम ऐड कर देंगे। ये सारे मसाले और दही ऐड करके उसके बाद में इसे हम अच्छे से मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के बाद में हम इसे रख देंगे फ्रिज में तकरीबन दो घंटे के लिए। ये मैं बोन के साथ में बना रही हूँ। अगर विदाउट बोन हो, बोनलेस हो तो आधे घंटे के लिए मैरिनेशन भी इसके लिए काफ़ी होती है। इस तरह से आपने हाथों के साथ सारी बोटियों के ऊपर मसाला लगा देना है। दो घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। दो घंटे गुजर चुके हैं। अब आपने कोई पैन ले लेना है, उसमें ऐड करना है आपने Oil. Oil आपने ज़्यादा नहीं ऐड करना, बस आधा कप आपने Oil इसमें ऐड करना है। Oil को अच्छे से गर्म करना है आपने और उसके बाद इसमें एक एक करके आपने चिकन के पीसीस को ऐड कर देना है। हमें अच्छा सा इसके ऊपर कलर देना है दोनों साइड्स के ऊपर। इस तरह से आपने सारा चिकन जो है वो टर्न बाय टर्न आपने इसमें जो है ऐड कर देना है। तीन से चार दफ़ा आपको ये प्रोसेस जो है वो करना पड़ेगा और आपका सारा चिकन जो है वो अच्छे से कुक हो जाएगा। अब इसके ऊपर आप थोड़ा थोड़ा बटर ऐड कर दें ताकि चिकन जो है बटरी फ्लेवर के साथ रेडी हो जाए। ऐसे ही मैंने सारे चिकन को रेडी कर लिया। आप देखें एक साइड से काफ़ी हद तक कुक हो चुका है। अब इसको फ्लिप कर लेंगे हम लोग। ये देखें कितना प्यारा और ज़बरदस्त किस्म का कलर आया है एक साइड के ऊपर। यही टेक्सचर हमें चाहिए था। अब दूसरी साइड से भी यही कलर इसे दे के आप इसे निकाल लेंगे और उसके बाद दूसरा बैच इसमें डाल के सारे चिकन को इसी तरह से बना लेंगे हम। दूसरी तरफ हम इसकी तैयार करते हैं gravy, स्मूथ सी ज़बरदस्त किस्म की gravy. उसके लिए मैंने लिया है एक कप Oil. Oil ऐड करने के बाद आपने इसमें तकरीबन हंड्रेड ग्राम के करीब जो है बटर ऐड कर देना है। क्योंकि ये butter chicken है तो हम इसमें बटर का इस्तेमाल भी ज़्यादा करेंगे।
बटर जब थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तो इसमें थोड़े खड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसमें सब्ज़ इलायची जाएगी 10 से 15, तीन इसमें बड़ी इलायची जाएंगी, 12 से 15 इसमें लौंग जाएंगे और Javitri के इसमें 2 से 3 पीसीज आप ले लीजिए। इन सारी चीज़ों को आपने इसमें साबुत ही ऐड करना है। जब हल्का सा किड़किड़ाने लग जाए तो आपने इसके अंदर ऐड कर देने हैं प्याज। प्याज जो है वो मैंने लिए हैं तकरीबन 800 ग्राम। प्याज को आपने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हम प्याज इसमें थोड़े से नरम ही रखेंगे। कलर नहीं देना हमने प्याज़ों को। ऐसे स्लाइसेस में काट के आपने 800 ग्राम इसमें प्याज जो है वो ऐड कर देने हैं। प्याज़ों को आपने कोई कलर नहीं देना, बस हल्के से नरम करने हैं आपने इसमें। प्याज जब आपको लगे थोड़े से नरम होना शुरू हो चुके हुए हैं तो उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। टमाटर हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन डेढ़ किलो के करीब। रफली कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे इसमें। इसमें टमाटर जो है वो ज़्यादा जाते हैं और प्याज थोड़े कम जाते हैं। उसके बाद पंद्रह मैंने सब्ज़ मिर्चें लेके ऐसे मोटी मोटी काट ली हैं, आप चाहें तो साबित भी ऐड कर सकते हैं। फिर इसमें रेड चिली का पाउडर हम तीन चम्मच भर के ऐड कर देंगे। स्पाइसेस आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद में इसमें दो चम्मच जो है वो नमक के ऐड कर देंगे। नमक आप अपनी मर्ज़ी का भी इसमें डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। मसाले भी इसी टाइम ऐड कर देंगे, जिसमें सिर्फ जाएगा इसमें सूखा धनिए का पाउडर तीन चम्मच भर के। बाकी मसाले जो है वो हमने डाल दिए थे चिकन की मैरिनेशन में। आपने इसमें Parsley डालना है, धनिया जो है वो डंडियों समेत इसमें ऐड करेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर लेकर आएगा। फिर इसमें तीन से चार आपने कड़ी पत्ता ऐड कर देना है और इस सारी चीज़ों को आपने अच्छे से आपस में मिक्स कर देना है। अच्छे से आप इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद आप इसे मीडियम आंच के ऊपर पकने के लिए छोड़ देंगे तो ये अपने जूसेस जो हैं उसके निकलने शुरू हो जाएंगे। इस टाइम पे आपने इसमें ऐड कर देना है पानी। पानी आपने इसमें एक लीटर ऐड करना है और पानी ऐड करने के बाद में आपने इसे पंद्रह मिनट के लिए ढाँप के मीडियम आंच के ऊपर पकने के लिए छोड़ देना है, ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से गल जाएं। प्याज, टमाटर सब चीज़ें अच्छे से गल जाएं। देखिए पंद्रह मिनट के बाद में माशाल्लाह से अच्छे से चीज़ें सारी गल चुकी हैं। अब आपने इन सा, इस सारे मसाले को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है ब्लेंडर जार के अंदर और इसे आपने ब्लेंड करके बहुत स्मूथ सी पेस्ट बना लेनी है। अगर आपको ब्लेंड करने में कुछ प्रॉब्लम हो तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी भी ऐड करके इसे ब्लेंड कर सकते हैं, मगर पानी ज़्यादा ना ऐड कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसे स्मूथ। जब ऐसे इसकी पेस्ट बन जाएगी तो आपने एक ले लेनी है, आप चाहे चाय छानने वाली ले लें या वो छानने वाली छन्नी ले लें।
इस तरह से उसमें आपने ये पेस्ट डाल देनी है अपने मसाले की और इसे हम छान लेंगे अच्छे से। देखें, इसमें थोड़ा सा टाइम तो आपको लगेगा, मगर जैसा कि ये butter chicken है, butter chicken जो रेस्टोरेंट में मिलता है बहुत स्मूथ Gravy होती है। ये देखिए, मैंने सारा छान लिया है और ये उसका वेस्ट निकला है सारा। देखें, ये मेरे पास एक बाउल भर के जो है Gravy इसकी बिल्कुल रेडी है। उसके बाद इस Gravy को पकाने के लिए हम लेंगे एक कप Oil। Oil ऐड करने के बाद में इसमें हम ऐड कर देंगे Butter 100 gram. Butter और Oil को हम थोड़ा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने पेस्ट बनाई थी Gravy हमारी सारी, वो इसमें ऐड कर देंगे। Gravy इसमें सारी ऐड करने के बाद में आपने चूल्हे की आंच को फुल कर देना है और उस Gravy को थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे हम। देखिए माशाल्लाह से इसका टेक्सचर चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त टेक्सचर आया है इसका छानने की वजह से। अब Gravy हमारी थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है। जो मैंने चिकन सारा फ्राई किया था, मैरिनेट किया हुआ, वो सारा चिकन हम इस Gravy के अंदर ऐड कर देंगे बहुत एहतियात के साथ। सारा चिकन जो है वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। चिकन जो है वो हमारा 50 से 60% जो है वो कुक हो चुका हुआ है। अब बाकी 40% जो है वो हम इस Gravy के अंदर इसे पकाएंगे। तेज़ आंच के ऊपर आपने इसे पकाना है ताकि Gravy थोड़ी और कम हो और जो बोटियां हैं वो भी अच्छे से गल जाएं। मुझे 10 मिनट हो गए इसे पकाते हुए और अब मैंने इसमें ऐड कर दी है सूखी मेथी 3 चम्मच भर के। बहुत अच्छा फ्लेवर लेकर आएगी। हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में ये butter chicken जो है वो रेडी कर रहे हैं। उसके बाद आपने इसमें ऐड कर देनी है फ्रेश क्रीम टेट्रा पैक वाली 150 ml। क्रीम ऐड करते हुए आपने आग को बिल्कुल दम वाली रखना है और उसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। क्रीम को आपने इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद में आंच को आपने थोड़ा सा तेज़ कर देना है। मीडियम आंच के ऊपर हम इसे थोड़ा सा पकाएंगे और उसके बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे Butter। Butter ऊपर थोड़ा सा ऐड कर देते हैं इसे और भी क्रीमी और स्मूथ बनाने के लिए। थोड़ा सा Butter ऐड कर दें। उसके बाद में आपने इसे दम वाली आंच के ऊपर ढाँप के तो रख देना है ताकि Oil जो है इसका थोड़ा ऊपर आ जाए। तकरीबन 10 मिनट तक मैंने इसे पकाया है दम वाली आंच के ऊपर। देखिए Oil इसके ऊपर आ चुका है और हमारी Butter जो चिकन है बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसे नान के साथ खाएं, तंदूरी पराठे के साथ खाएं, चावलों के साथ खाएं, बहुत ही ज़बरदस्त रेस्टोरेंट स्टाइल में ये रेडी हुआ है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आने वाली सारी वीडियोस रिसीव हो सके। अल्लाह हाफिज़।